23 अप्रैल रविवार को है विनायक चतुर्थी, गणपति भगवान की चतुर्थी है उस दिन। इस दिन रविवार भी पड़ रहा है। रविवार के दिन विनायक चतुर्थी का होना अपने आप में भगवान विष्णु को प्रसन्न करना, भगवान गणपति भगवान को प्रसन्न करना, दोनों को ही प्रसन्न करने का बहुत ही सुनहरी मौका है। जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है, जिन बच्चों के विवाह योग नहीं बन रहे हैं, जिन बच्चों के विवाह में विघ्न बाधाएँ आ रही हैं, आप जानते हैं विघ्न बाधाएँ आती हैं, उन विघ्न बाधाओं को गणपति बप्पा ही दूर करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके तब आती हैं ये विघ्न बाधाएँ जब आपकी जन्म कुंडली में गुरु कमज़ोर होते हैं। तो रविवार का दिन है, भगवान आदित्य जो हैं भगवान विष्णु का स्वरूप हैं। आप अपने गुरु को भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और जो विघ्न बाधाएँ आ रही हैं, रुकावटें आ रही हैं, देरी हो रही है, उसको दूर करने के लिए आप भगवान गणपति का भी उपाय कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि भगवान सूर्य नारायण को आप भगवान विष्णु के रूप में आपकी जन्म कुंडली में गुरु ग्रह के रूप में किस तरह से प्रसन्न करें। एक छोटा सा, बिल्कुल एकदम छोटा सा उपाय करके आप देखेंगे कि तुरंत आपके जन्म कुंडली में जितने भी विवाह दोष है, क्योंकि सूर्य सभी ग्रहों के राजा हैं, आपके सभी ग्रह दोष दूर हो जाएंगे और तुरंत विवाह योग बनेंगे बच्चों के। इसके लिए इस उपाय को अपने बच्चों के नाम से माता-पिता भी कर सकते हैं और बच्चे खुद भी कर सकते हैं। जो मैं बता रही हूँ उसको आप ध्यान से सुनें और वीडियो के लास्ट तक जुड़े रहें, ताकि जो उपाय छोटे-छोटे मैं घर पर करने के बता रही हूँ वो आप ज़रूर कर लें। आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर और मैं हूँ वीना शर्मा। आपको बता रही हूँ कि बच्चों के बेटा बेटी के विवाह में देरी हो रही है या अविवाहित जो खुद इस वीडियो को देख रहे हैं उनके विवाह में देरी हो रही है, तो किस तरह से उस दूरी को, उस सॉरी उस देरी को कैसे दूर किया जा सके। अब बात कर रहे हैं कि सुबह सबसे पहले आप नहा धो के, रविवार का दिन है, भगवान सूर्य नारायण को अर्घ्य जरूर देते हैं। बहुत सारे बच्चे देते हैं, देना भी चाहिए। उनका कैरियर, जॉब, नौकरी, कंपटीशन, तैयारी, सब चीज़ में भगवान सूर्य नारायण का बहुत अहम रोल होता है। बहुत ही विशेष रोल है उनका, उनके इस इन सब चीज़ों में जीवन की ये जो भाग होता है उनके तरक्की उन्नति का, उसमें सूर्य भगवान का प्रसन्न होना उनके जीवन में बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो इस दिन आप जब चतुर्थी का दिन है, विनायक चतुर्थी में आप भगवान सूर्यदेव को जो अर्घ्य दें, उस अर्घ्य के लोटे में आपको विष्णु भगवान को प्रसन्न करने के लिए एक तो थोड़ा सा गंगा जल जरूर डालना चाहिए। दो चीज़ जरूर डालें और कुछ डालें ना डालें आप। एक तो गंगा जल जरूर डालें इसमें, एक आप चंदन जरूर डालें। अगर आपके पास चंदन का इत्र है तो चंदन का इत्र डाल लें इसमें, एक बूंद लगा लें। और अगर आपके पास चंदन पाउडर के रूप में है तो आप पाउडर की एक चुटकी इसमें डाल लें। और अगर आपके पास इसमें चंदन घिसने वाला है तो भी आप घिसकर थोड़ा सा अंगुली से गीला चंदन उस जल में लगा लें और वो आप सूर्यनारायण भगवान को ओम आदित्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, कोई मुश्किलें नहीं है, आप इससे अर्घ्य दें और भगवान के आगे अपनी बात रखें, प्रार्थना करें उनके आगे।
तुरंत आपके विवाह दोष दूर होंगे, भगवान विष्णु प्रसन्न होंगे विशेष तौर से, और सूर्यदेव जो प्रसन्न होंगे तो आपके जितने भी बाकी वाले ग्रह दोष हैं वो सारे मिट जाएंगे। अब बात आती है हमारे गणपति भगवान की। विनायक चतुर्थी के दिन आप पूजा कैसे करें, आप व्रत रखें ना रखें, ये मैं माता पिता से कह रही हूँ। आप नहीं व्रत रखते हैं कोई बात नहीं, लेकिन गणपति भगवान की अपने बच्चों के विवाह की विघ्न बाधाओं को दूर करने के लिए, देरी को दूर करने के लिए उस दिन एक छोटा सा काम करें। बच्चे अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो बच्चे एक छोटा सा काम जरूर करें उस दिन। भगवान गणपति को अगर आप पूजा करते हैं तो सबसे पहले तो यही कहूँगी कि चंदन का तिलक भगवान गणपति को उस दिन जरूर लगाएं आप। चंदन का तिलक पीला हो चाहे सफ़ेद हो, चंदन आपके पास जो भी चंदन हो, लेकिन उस दिन चंदन का तिलक भगवान गणपति को जरूर लगाएं। आप सिंदूर का तिलक लगाते हैं गणपति भगवान को हमेशा, ये बहुत ही शुभ है। लेकिन इस दिन जो कल वाली विनायक चतुर्थी पड़ रही है, यानी कि 23 अप्रैल को जो पड़ रही है, उस दिन चंदन का तिलक भगवान गणपति को आपको अवश्य लगाना है। और इसके साथ ही भगवान गणपति के आगे आपको दो सुपारी लेनी है। दो सुपारी आपको भगवान गणपति के आगे एक पान का पत्ता लेकर उसके ऊपर अर्पित करनी है। और अगर पान का पत्ता आप ना ला सकें तो आप चिंता ना करें, आप पीपल का या बड़ का, पीपल सॉरी रविवार को नहीं पत्ता ला सकते, आप नहीं तोड़ सकते, तो बरगद का जो एक पत्ता होता है, बरगद का पत्ता ला के भी आप भगवान विष्णु के गणपति के आगे रख के और दो सुपारी उनके उसके ऊपर रख सकते हैं। और अगर पान का पत्ता आप ला सकें तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि विशेष तौर से भगवान गणपति को पान का पत्ते पर ही सुपारी अर्पित की जाती है। लेकिन इमरजेंसी में मैं कह रही हूँ, अगर आपको नहीं मिल रहा हो पान का पत्ता तो आप दो सुपारी, एक जोड़ा सुपारी, यानी कि आपका जोड़ा बने ऐसा ही सुंदर और शुभ जोड़ा आपका भी पति पत्नी का बने, सुखी दाम्पत्य जीवन हो, इसके लिए दो सुपारी भगवान गणपति के आगे जरूर अर्पित करें। उसके ऊपर दोनों सुपारी जब पत्ते के ऊपर रख लें तो उसके ऊपर आपको एक धागा लेना है पीले रंग का, और पीले रंग का धागा लेकर उसमें लगा लेना सात गांठ। वो धागा कितना भी लंबा हो आपका, आप देख लेना, उसमें सात गांठ आ जानी चाहिए। मैं आपको यहाँ गांठ आपके उम्र विवाह की, आपकी आयु के बराबर की नहीं कह रही हूँ, आप सात ही गांठ लगानी है, उतना ही धागा लेना है और दो सुपारी है उसके ऊपर रख देना। इस सामग्री को अगले दिन आपको पानी में प्रवाहित करना है या किसी पेड़ पौधे के नीचे रख के आना है, किसी मंदिर के। अगली बात आती है भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए आपके पूजा घर में अगर विष्णु भगवान का चित्र है तो बहुत अच्छी बात है। उनके आगे आप ज़्यादा कुछ ना करें, भगवान विष्णु को कल के दिन प्रसन्न करने के लिए, आपके गुरु को स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक अगरबत्ती का पैकेट लाएं। कौन सी खुशबू का? चंदन की खुशबू का। चंदन की खुशबू वाला एक अगरबत्ती का पैकेट होना चाहिए आपके पास। वो अगरबत्ती का पैकेट आप चाहें तो घर में भगवान विष्णु के आगे अर्पित करके उसमें से एक अगरबत्ती भगवान विष्णु के आगे प्रज्वलित करके अपनी मनोकामना बोल दें।
तुरंत विवाह की ये माता पिता कर रहे हो तो बच्चों के लिए बोल दें और बच्चे खुद कर रहे हो तो अपने विवाह के लिए मनोकामना बोल दें। एक अगरबत्ती जलाकर उनके आगे अर्पित करके बाकी वाला जो पैकेट है वो पड़ा रहने दें और पूजा के बाद आप विष्णु भगवान के मंदिर में अर्पित कराएं। विष्णु भगवान का मंदिर मतलब लक्ष्मी नारायण का मंदिर हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो प्रभु श्री राम के मंदिर में, प्रभु श्री कृष्ण के मंदिर में, उनके मंदिर में दे आए आप ये अगरबत्ती का पैकेट। और अगर आपके भगवान विष्णु का चित्र नहीं है तो सीधा उस पैकेट को मंदिर में ही ले जाएं। मंदिर में ही अगरबत्ती जलाकर अपने मनोकामना बोलते हुए उस पैकेट में से उनके आगे जला दें, प्रज्वलित कर दें और अपनी मनोकामना बोल दें और पैकेट को वहीं छोड़ के आ जाएं। ये काम आप कर सकते हैं। और जो भगवान गणेश के आगे आपने सामान अर्पित किया है, यानी कि सुपारी और वो वो चीज़ें आप जल में प्रवाहित कर सकते हैं या फिर मंदिर में जाकर और किसी पेड़ पौधे के नीचे छोड़ के आ सकते हैं। ये छोटे छोटे से उपाय जो आपके घर में ही करने लायक हैं। मैंने बाहर का कोई उपाय नहीं बताया आपको, सिर्फ और सिर्फ घर में करने के उपाय बताए हैं जिसे माता पिता भी आसानी से कर सकते हैं और बच्चे तो कर ही सकते हैं। उनके पास समय ना हो तो भी घर में इतना सा समय निकाल के अपने विवाह के लिए ज़रूर करें। कल का दिन बहुत शुभ है, बहुत ही चमत्कारी दिन है वैशाख मास का। वैशाख मास के हर त्यौहार, तीज त्यौहार सब बहुत चमत्कारी हैं। आप ज़रूर करें, आपके तुरंत विवाह की कामना पूर्ण होगी। वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जय विष्णुदेव, जय गणपति बप्पा जरूर लिखें, जय आदित्य देव जरूर लिखें। Thanks for watching.